अगर हमने इंडिआना जोन्स से कुछ सीखा है तो वो ये कि पुरातत्व या आर्कोलॉजी काफी डरावनी भी साबित हो सकती है। ये अलग बात है कि आज की आधुनिक आर्कोलॉजी इंडी के किस्सों जैसी रोमांचक नहीं है, लेकिन हम आपके लिए लाए हैं कुछ ऐसी खोजें जिन्हें देखने के बाद आप इन आर्कियोलॉजिस्ट की हिम्मत की दाद देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दुनिया की दस सबसे डरावनी पुरातात्विक खोजें। नंबर 10, मोआ के ममीकृत अवशेष। 1986 में एक आर्कियोलॉजिस्ट टीम को न्यूजीलैंड के माउंट ओवन की एक अंधेरी गुफा में एक बड़ा सा पंजा मिला जो किसी डायनासोर के पंजे की तरह लग रहा था। इसकी चमड़ी पपड़ीदार तो थी, मगर ये गॉडजिला का साक्ष्य नहीं था। असल में ये अपलैंड मोआ कही जाने वाली 3000 साल पुरानी एक चिड़िया के शरीर का टुकड़ा था। विलुप्त होने से पहले इस विशालकाय चिड़िया की 10 अलग अलग प्रजातियां पृथ्वी पर विचरण करती थी। ये दुनिया की सबसे बड़ी चिड़िया थी और कुछ की लंबाई तो 10 फीट तक भी हो सकती थी। ज्यादातर मोआ 4.2 फीट ऊंची हुआ करती थी, पर यह साइज भी चिड़िया के लिहाज से काफी बड़ा है। क्या पता भविष्य में मोआ के इस पंजे और दूसरे संरक्षित अवशेषों पर डीएनए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके मुर्गी के भ्रूण से मोआ फिर से जिंदा की जा सके। विज्ञान भी क्या क्या कमाल करता है ना। नंबर 9, परिवार पे नरभक्षी हमला। एक पूरे परिवार की हत्या तो वैसे भी दिल दहला देती है, पर किसी परिवार के सभी सदस्यों की हत्या करने के बाद उन्हें खा जाने की खबर को शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। उन्नीस सौ चौरानवे में शोधकर्ताओं को उत्तर पश्चिम स्पेन में स्थित सिड्रॉन की गुफाओं में एक निएंडरथल परिवार के अवशेष मिले, जिसमें तीन बच्चे, तीन किशोर और छह वयस्क थे। अनुमान के मुताबिक उनकी मृत्यु करीब उनचास हजार साल पहले हुई थी। उनकी चकनाचूर हड्डियों से पता चलता है कि उन्हें तेजी से एक झटके में मारा गया, फिर खोपड़ी खोलकर भेजा, जुबान और यहाँ तक कि हड्डियों का गूदा तक निकाल लिया गया। उस जगह आग के कोई भी निशान नहीं मिले, यानी इस परिवार को किसी ने कच्चा ही खाया था। वैसे निएंडरथल्स के लिए नरभक्षी होना कोई बड़ी बात नहीं थी, क्योंकि ऐसे और भी बहुत से साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, पर ये इस तरह की अब तक की सबसे बड़ी खोज थी। लगता है ये लोग बुरे समय में एक दूसरे को अपना खाना बनाने से जरा भी नहीं चूकते थे भाई। नंबर आठ, जंजीरों में जकड़े आदमियों की सामूहिक कब्र। प्राचीन ग्रीस के कब्रिस्तान में शोधकर्ताओं ने अस्सी कंकालों का भयंकर मंजर देखा, जिसमें बहुत से कंकाल जंजीरों में जकड़े हुए थे और उनके जबड़े खुले हुए थे। इनकी मौत को लेकर तरह तरह के कयास लगाए जाते हैं, पर ज्यादातर एक्सपर्ट्स का मानना है ये साइलॉन के समर्थक हैं, जिन्हें सजाए मौत हुई थी। साइलॉन एथेंस का एक जाना माना सामंत था। छह सौ बत्तीस ईसा पूर्व में उसने तख्ता पलट करने की कोशिश की, पर बुरी तरह नाकाम रहा। ऐतिहासिक दस्तावेज बताते हैं कि साइलॉन तो बचकर भाग गया, पर उसके सभी समर्थकों को मौत के घाट उतार दिया गया। ये कंकाल 650 से 625 ईसा पूर्व के बीच के हैं और ये सभी एकदम जवान और स्वस्थ मर्द थे और उन्हें किसी आम अपराधी की तरह नहीं बल्कि पूरे सम्मान के साथ दफनाया गया था। ये सभी तथ्य ध्यान में रख के देखें तो यही लगता है कि एक्सपर्ट्स की बात एकदम सही है। नंबर सात, बुल्गारिया के वैम्पायर की कब्र। बुल्गारिया में की गई पुरातात्विक खुदाइयों में वैम्पायर्स की बहुत सी कब्रगाहें मिली हैं। मध्ययुगीन बाल्कन में वैम्पायर्स को लेकर बहुत सी अंधविश्वासी मान्यताएं प्रचलित थीं। इन मान्यताओं के चलते मुर्दाओं को दफनाते वक्त कई उपाय किए जाते थे ताकि वे वैम्पायर बन के फिर से ना जीवित हो उठें। ऐसा ज्यादातर अप्राकृतिक मौत या आत्महत्या से मरने वाले लोगों के साथ किया जाता था। पेर पेरिकॉन में एक 40 वर्षीय आदमी की कब्र मिली। उसके सीने के आर पार एक लोहे की रॉड जमीन में धंसी हुई थी और उसके दोनों पैर कटे हुए थे ताकि वो जिंदा होकर कब्र से बाहर ना निकल सके। ऐसे ही कुछ दूसरे कंकाल भी मिले हैं जिनमें दिल के पास या सोलर प्लेक्सस के पास पसलियों के आर पार धातु जैसी चीजें घुसी हुई थी। ऐसा ही एक वैम्पायर था सोजोपोल। सोजोपोल किले का क्रूर शासक क्रिविक। उसके लाश में सीने के आर पार लोहे की एक रॉड घुसा दी गई थी ताकि वो मरने के बाद शहर के लोगों को परेशान ना करे। नंबर छह, सौ मरे हुए बच्चे। सिर्फ एक ही चीज मरे हुए प्रागैतिहासिक जानवरों या मरे हुए इंसानों से ज्यादा डरावनी हो सकती है, मरे हुए बच्चे। उन्नीस में आर्कियोलॉजिस्ट को एक सीवर में बच्चों के सौ कंकाल मिले। ये सीवर इजराइल के मेडिटेरियन तट पर स्थित प्राचीन बंदरगाह एशकेलोन के एक रोमन बाथ हाउस के नीचे मिला था। बच्चों की सामूहिक कब्र के बारे में बात करना भी ठीक नहीं लगता, पर बदकिस्मती से ये किसी एक जगह पर मरे हुए बच्चों की सबसे बड़ी खोज थी। हड्डियों की फॉरेंसिक जांच से पता चला कि ये सभी बच्चे पूरी तरह से स्वस्थ थे और वे एक हफ्ते के होने से पहले ही मर गए थे। एक थ्योरी की माने तो ये बच्चे मजदूरों और बाथ हाउस में काम करने वाली वैश्याओं की अनचाही संतानें थीं। हैरानी की बात तो यह है कि रोमन काल में नवजात शिशुओं को पूरी तरह से इंसान नहीं समझा जाता था, तभी इन बेचारे बच्चों को कूड़े करकट की तरह फेंक दिया गया। आज के जमाने में तो ऐसा सोचना भी पाप है भाई। नंबर पांच, मैक्सिको के एलियंस की खोपड़ी। आखिरकार एलियंस की मौजूदगी का सबूत मिल ही गया। ज्यादा खुश मत होइए, मैंने तो ऐसे ही कह दिया था। 1999 में मैक्सिको के छोटे से गांव ओनावस के लोगों को एक नहर की खुदाई करते वक्त हिस्पैनिक काल से भी पहले का एक प्राचीन कब्रिस्तान मिला। उसमें से अजीब सी लंबी लंबी खोपड़ियां निकली। पहली नजर में तो ये कोई भी घबरा कर कह दे कि एलियन की खोपड़ियां हैं, पर सच तो कुछ और ही है। दरअसल मध्य अफ्रीका में एक रिवाज प्रचलित था जिसमें कुछ बच्चों की खोपड़ी को जानबूझकर लंबा कर दिया जाता था। ऐसा करने के लिए बच्चों के सिर पे लकड़ियों की तख्तियां बांध दी जाती थी, जिससे पड़ने वाले दबाव के चलते उनकी खोपड़ी ऐसा शेप ले लेती थी। बच्चों के साथ ऐसा व्यवहार करना तो एलियन देखने से भी ज्यादा डरावना है, पर ऐसा आखिर किया क्यों जाता था, ये लोग ऐसा क्यों करते थे ये तो नहीं पता, पर बहुत सी दूसरी सोसाइटीज में ऐसा धार्मिक रीतियां या लोगों को बाकी समाज से अलग दिखाने वाला बनाने के लिए किया जाता था। नंबर चार, बर्फ में जमे बलि के बच्चे, लुलाई लाचो ज्वालामुखी अर्जेंटीना। जरा इमेजिन कीजिए कि आप किसी प्राचीन मंदिर में खोजबीन कर रहे हो और वहां आपको बलि के लिए मारे गए बच्चों की जमी हुई लाशें मिले। अर्जेंटीना के लुलाई लाचो ज्वालामुखी की चोटी के पास स्थित एक मंदिर के पास 1999 में ठीक ऐसा ही हुआ। करीब 500 साल पहले इन बदनसीब बच्चों को इंका लोगों में प्रचलित कापा कोचा कही जाने वाली बलि प्रथा के लिए मार दिया गया था। इनमें से सबसे छोटे बच्चों को आर्कियोलॉजिस्ट ने लुलाई लाचो बॉय और लाइटनिंग गर्ल नाम दिया। तेरह साल की लुलाई लाचो मेडन सबसे महत्वपूर्ण थी क्योंकि उसके बाल सजे हुए थे, सिर पे परों से बना एक ताज भी था। बलि दिए जाने से पहले एक साल तक इन बच्चों को कई रीति रिवाजों में भाग लेना पड़ा, जिस दौरान इन्हें बेहतरीन से बेहतरीन खाना खिलाया जाता था, पर साथ ही साथ उन्हें खूब सारी मकाई की शराब और कोको की पत्तियां भी खानी पड़ती थी। सो वे ज्यादातर समय नशे में ही रहते थे और उन्हें घसीट कर एक जगह से दूसरी जगह ले जाना पड़ता था। ऐसा शायद इसलिए किया जाता था ताकि वे अपनी आने वाली मौत का विरोध ना करें और चुपचाप भगवान के सामने बलि चढ़ जाएं। नंबर तीन, सेक्रेड रिज का नरसंहार कुंड।
एक बार आर्कियोलॉजिस्ट ने कोलोराडो में सेक्रेड रिज कही जाने वाली एक प्राचीन मूल अमेरिकी बस्ती में मिली हुई चीजों की लिस्ट बनाई। तभी उन्होंने नोटिस किया कि 22 गर्त आवासों के एक समूह पर इंसान की लाश के टुकड़े बिखरे हुए थे। ऐसा किस हथियार से किया गया था? जवाब बड़ा ही आसान है, क्योंकि पास ही उन्हें खून से सनी कुल्हाड़ियां भी मिली। पता चला कि 1200 साल पहले गांव के 35 लोगों को मारने के बाद उनके सिर कुचल कर शरीर के टुकड़े टुकड़े करके जला दिया गया था। और हाँ, इस यातना के दौरान उनके सिर से बाल भी छीलकर उतार लिए गए थे। इस नरसंहार के लिए पड़ोस के गांव के लोग जिम्मेदार थे। क्यों? क्योंकि मरने वाले सामंत वर्ग के थे जो कि अगल बगल के लोगों पे हुक्म चलाते थे। सो एक दिन लोगों ने कुल्हाड़ी उठाई और हुक्म चलाने वालों से छुटकारा पा लिया। वैज्ञानिक आज भी इस बात पर सहमत नहीं है कि इस कांड को नरसंहार कहा जाए या मामूली कांड, कोई भी नाम दे दो भाई, पर कटी हुई लाशों से भरा गड्ढा मिलना तो वाकई सबसे डरावनी खोजों में से एक है। नंबर दो, आधुनिक मानव का जीवाश्म। पहले ही चेतावनी देता हूं कि डॉक्टर सेगाटो के इन आधुनिक मानव के जीवाश्मों को देखकर आपकी चीख निकल सकती है। इटली के डॉक्टर गिरोलामो सेगाटो 1820 के आसपास मिस्र में ममी बनाने की प्रक्रिया का अध्ययन कर रहे थे। उन पर मानव शरीर को संरक्षित करने के तरीकों की महारत हासिल करने का जुनून सवार था और उन्होंने खुद भी ऐसी एक प्रक्रिया विकसित की जो कि अब गुम हो चुकी है। उनका तरीका इतना बेहतरीन था कि वे जिस लाश पे काम करते थे वो कुछ समय बाद एकदम पत्थर सी हो जाती थी। पर अफसोस, उनके ये वैज्ञानिक प्रयोग बिना लाशों की चोरी के संभव नहीं थे। वे कब्रों के लुटेरों से या अस्पताल के स्टाफ से लाशें खरीदा करते थे, वो भी बिना परिजनों को सूचित किए। फ्लोरेंस में स्थित उनकी कब्र पे ये लिखा हुआ है, बेलूनों का गिरोलामो सेगाटो सड़ी गली हालत में यहाँ पड़ा हुआ है, अगर इसकी कला भी इसके साथ ना मरती तो ये हमेशा के लिए पत्थर में तब्दील हो चुका होता। अब ये हुआ ना, जैसी करनी वैसी भरनी का एकदम सटीक उदाहरण। नंबर एक, चीखती हुई ममी। जी हाँ, हम ऑलरेडी आपको इतनी भयानक चीजें दिखा चुके हैं कि रात को डरावने सपने आए, पर पेश है हमारे हिसाब से अब तक की सबसे डरावनी पुरातात्विक खोज। मिस्र की ममीज को खोलने पर उनका जोर से चीखता हुआ खुला हुआ सा मुंह दिखाई दिया। शुक्र है इनकी इस हालत के पीछे की वजह उतनी भयंकर नहीं जितनी पहली नजर में लगती है। बात यह है कि ममी को पट्टियों में लपेटने के बाद जबड़ों के पास बांधने के लिए कोई ढंग की जगह नहीं मिलती थी, जिसकी वजह से लाश सड़ने पर जबड़ा खुला रह जाता था। इन चीखती हुई ममीज में से एक है अननोन मैन ई, जो अठारह सौ इक्यासी में एक गुमनाम सार्कोफेगस या पत्थर के ताबूत में मिला था। ताबूत पे कोई नाम ना होने की वजह से उसकी आत्मा हमेशा भटकती रहेगी और स्वर्ग नहीं पहुंच पाएगी। वैसे इस आदमी की पहचान को लेकर दावा किया जाता है कि ये राजकुमार पेंटावेयर है, जिसे अपने पिता फिरौन के खिलाफ षड्यंत्र रचने के आरोप में अपमानित किया गया था। उसकी लाश के सीटी स्कैन करने पर उसमें मिस्र के राजघराने की कई निशानियां मिली। भले ही मिस्र वाले मरने वालों को बड़े सम्मान से दफनाते हों, पर लगता है कि आने वाली पीढ़ियों को डराने के लिए उनके मुंह इतने भयानक तरीके से खुले छोड़ दिए जाते थे। क्या आप भी किसी ऐसी डरावनी चीज के बारे में जानते हैं? नीचे कमेंट्स में हमें जरूर बताएं और वीडियोस पसंद आया हो तो हमारा चैनल wow facts जरूर सब्सक्राइब करें। आगे हम ऐसी और भी बहुत सारी वीडियोस लाएंगे। देखने के लिए शुक्रिया।